फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं सिंगल फेज मीटर की वायरिंग करना। तो आप यहाँ पे एक देख सकते हैं, हमारे पास एक मीटर है और एक डबल पोल की एमसीबी है और एक हमारे पास स्विच बोर्ड है। तो यहाँ पे हम कंप्लीट इसकी वायरिंग करके आपको दिखाएंगे और आपको ये भी बताएंगे इसके अंदर कैसे इसके कनेक्शन होते हैं, इसके क्या इसका diagram होता है, इसके अंदर कौन सी वायर यूज करनी चाहिए और ये मीटर कहाँ पे लगाना चाहिए। ठीक है, तो ये हम एक अगर मान लो हम किराए पे किसी को मकान दे रहे हैं तो वहां पे भी इसको sub meter के दौर पे यूज कर सकते हैं और जो हमारे गवर्नमेंट की सप्लाई यूज होती है उसको भी इस तरह से वायरिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसकी वायरिंग करते हैं। सबसे पहले वायरिंग करने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको मीटर के बारे में थोड़ी सी नॉलेज दे देता हूं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मीटर की डिस्प्ले है, यहाँ पे कुछ एलईडी दी हुई है। ठीक है, और यहाँ पे कुछ इसका एक टर्मिनल ब्लॉक दिया हुआ है, इसको हम खोल के आपको दिखाने वाले हैं। अभी इसका diagram भी आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आपको ये diagram ही दिखा देते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है मेन सप्लाई, यहाँ से इनपुट होगी फेज और न्यूट्रल। ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रेंड्स ये लोड, यहाँ पे ये न्यूट्रल और फेज यहाँ से निकल जाएगा। फ्रेंड्स इसका अंदर का ये सर्किट है, यहाँ से न्यूट्रल देके इसी से न्यूट्रल निकल जाएगा और यहाँ से फेज देके इससे ये फेज वायर निकल जाएगा। तो चलिए हम इसकी वायरिंग करते हैं। जैसे कि आपने diagram के अंदर देखा, इसके अंदर ये दो दो टर्मिनल है, ये इधर के इनपुट है और ये इधर के आउटपुट है। तो यहाँ पे फेज वायर इनकम होगा और यहाँ पे न्यूट्रल इनकमिंग आ जाएगा और यहाँ से न्यूट्रल आउटपुट हो जाएगा और यहाँ से आउटपुट फेज हो जाएगा। तो चलिए हम इसकी वायरिंग करते हैं। वायरिंग करने से पहले फ्रेंड्स हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे घर का लोड कितना है। अगर लोड पता नहीं है फिर कम से कम 4 स्क्वायर mm, 4 स्क्वायर mm की केबल को हमें डालना चाहिए कॉपर केबल में, ताकि अगर हमारा फ्यूचर में कोई लोड बढ़ता है तो वो लोड सहन कर सके वो वायर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने ये 4 स्क्वायर mm की केबल को लिया है। या आप 4 से 4 स्क्वायर mm की भी ले सकते हैं, 6 स्क्वायर mm की भी ले सकते हैं। मिनिमम आपको ये 4 स्क्वायर mm की ही केबल लेनी है ताकि लोड अगर आपका बढ़ता है तो कोई इफेक्ट ना पड़े। तो सबसे पहले हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमारा इनपुट है मीटर का, ये वाला इनपुट है, इसके अंदर इसको थोड़ा लूज करेंगे और इसके अंदर जो रेड कलर का हम फेज वायर यूज करेंगे तो हम इसको इसके अंदर कनेक्ट कर देंगे, इसको छील के अच्छे से। ठीक है फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये फेज वायर कनेक्ट कर लिया है। इसके दोनों के दोनों पेच हमने बिल्कुल अच्छे से टाइट करने हैं ताकि लूज कनेक्शन ना हो। अगर लूज कनेक्शन होगा तो यहाँ पे स्पार्क होगा। ठीक है, तो इसी तरह से हम ये न्यूट्रल वायर भी यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे न्यूट्रल वायर भी कनेक्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी क्या है, जो हमारी इसकी आउटपुट निकलने वाली है फ्रेंड्स, वहां पे हम रेड कलर की और ब्लैक कलर की वायर जोड़ेंगे जो कि आउटपुट फेज होगा और न्यूट्रल होगा। तो हमारे पास ये दो वायर हैं, ज़्यादा बड़ी वायर हम यूज नहीं करने वाले क्योंकि हमारे पास नज़दीक में ही है, क्योंकि हम आपको ये सिखाने के लिए कर रहे हैं। तो हमारे पास एक ये ब्लैक कलर की वायर है और एक रेड कलर की वायर है। जो ब्लैक कलर की वायर है फ्रेंड्स, उसको हम न्यूट्रल वायर मानेंगे और न्यूट्रल वायर को हम इसके पास वाले यानी कि जो बीच वाला है यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। ठीक है, ये इधर न्यूट्रल है और इधर भी न्यूट्रल है, ये आउटपुट हो जाएगा। तो यहाँ पे ठीक है फ्रेंड्स, ये यहाँ पे न्यूट्रल कनेक्ट हो गया है। अभी फेज वायर हमने यहाँ पे कनेक्ट, तो ठीक है फ्रेंड्स, हमने ये आउटपुट में भी इसकी वायर जोड़ ली है। यहाँ पे भी फ्रेंड्स कम से कम 4 स्क्वायर mm की केबल को ही जोड़ना है। जहां तक हमारी MCB box है वहां तक हमने 4 स्क्वायर mm की केबल को ही लेके जाना है, अगर हमें लोड नहीं पता है तो। अगर हमारा ज्यादा लोड है तो 6 स्क्वायर mm की केबल को हम डाल सकते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमारे पास ये मीटर की आउटपुट निकल गई है। आउटपुट निकलने के बाद जो रेड कलर की वायर है वो फेज है और ब्लैक कलर की है वो न्यूट्रल है। जो रेड कलर की है इसको हम MCB के इस वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे, नीचे वाले पॉइंट पे, तो इसको हम, ठीक है फ्रेंड्स, और जो ये न्यूट्रल है ब्लैक कलर का उसको भी हम दूसरे वाले पॉइंट पे, ठीक है, कुछ इस तरह से। अभी क्या है फ्रेंड्स, जो इसका हमने ऊपर का कवर निकाला था, ये इसको कवर को भी हम, ठीक है फ्रेंड्स, हमने ये कवर भी लगा दिया है और इधर से हमने ये इनपुट ले ली है और इधर आउटपुट हमारी MCB के अंदर ज्वाइंट हो गई है। अभी क्या है फ्रेंड्स, इसके अंदर हम लोड डाल के देखेंगे। तो ये MCB को हम ऑफ कर लेते हैं यहाँ से, और जो इसके अंदर हमारे पास एक स्विच बोर्ड एग्जांपल के लिए आपको डेमो के लिए समझाने के लिए बता रहे हैं। इसके अंदर भी रेड कलर की फेज है, तो हम रेड कलर का फेज इस तरह से यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और ब्लैक कलर का जो न्यूट्रल है वो यहाँ पे इस साइड कनेक्ट कर देंगे। और जितने भी कनेक्शन कर रहे हैं हम सारे के सारे अच्छे से टाइट कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ये स्विच बोर्ड कनेक्ट कर लिया है इसके साथ। तो हम यहाँ पे एक लोड डालने वाले हैं। लोड में हम क्या डालेंगे फ्रेंड्स, हमारे पास एक ये बल्ब है और होल्डर है और इसके साथ ये वायर जोड़ रखी है हमने, और इसके अंदर हम ये लगा के छोड़ देंगे यहाँ पे। जब इसका हम सप्लाई देंगे तब इसके अंदर ट्रायल करके देखेंगे इसको। ठीक है, तो हमने ये बिल्कुल अभी वायरिंग कंप्लीट कर ली है। मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। ये यहाँ पे फेज और न्यूट्रल इनपुट हो गया और यहाँ से ये न्यूट्रल और फेज आउटपुट निकल गया, और इसके अंदर MCB के अंदर नीचे से फेज और न्यूट्रल इनपुट हो गया और यहाँ से फेज और न्यूट्रल आउटपुट हो गया और ये स्विच बोर्ड में चला गया। स्विच बोर्ड में एक हमने स्विच लगा रखा है, एक सॉकेट लगा रखा है और यहाँ पे हमने एक लैंप होल्डर लगा दिया जिससे हम लोड डालेंगे। अभी क्या करेंगे हम, जो हमारी ये फेज और न्यूट्रल वायर थी, इनकमिंग सप्लाई थी, वहां पे हम फेज और न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। तो फ्रेंड्स हमने पीछे से सप्लाई भी ऑन कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप डिस्प्ले पे देखते रहना कि ये लाइट ऑन हो जाएगी। तो फ्रेंड्स हमने पीछे से ऑन कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले भी ऑन हो गई है और यहाँ पे एक इंडिकेटर भी ऑन हो रहा है, ब्लिंक कर रहा है, जो कि पावर का है। ठीक है, तो अभी हम फ्रेंड्स यहाँ पे इनपुट सप्लाई इसको मिल गई है और यहाँ से इसको आउटपुट सप्लाई मिल रही है, यानी कि एमसीबी के नीचे वाले पॉइंट तक हमारी सप्लाई आ चुकी है। जैसे ही हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारी सप्लाई जो है वो स्विच बोर्ड के अंदर पहुंच जाएगी। तो हम इसको ऑन करते हैं, स्विच बोर्ड के अंदर सप्लाई पहुंच गई है फ्रेंड्स। अभी हम इसको स्विच को ऑन करेंगे तो हमारा ये बल्ब ऑन हो जाएगा, यानी कि हमारी सर्कुलेशन हो जाएगा सप्लाई है। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं ये बल्ब ऑन हो गया है। तो इस तरह से आप आसानी से एक सिंगल फेज के मीटर की वायरिंग कर सकते हैं, एक sub meter लगा सकते हैं। फ्रेंड्स इसके अलावा आपके मन में कोई सवाल सुझाव है, आपके मन में कोई टॉपिक है जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा कि हमें इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो हम उस टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बना देंगे। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।